आज की वीडियो में हम inventory control की टेक्निक्स को डिस्कस करेंगे और फोर इंपॉर्टेंट टेक्निक्स को हम one by one with examples discuss करेंगे। उसमें ABC Analysis है, FSN है, HML है और VED है। इन टेक्निक्स को वन बाय वन डिस्कस करने से पहले हम देखते हैं कि हम inventory control करते क्यों हैं, inventory control करने का हमारा मकसद क्या होता है, हमारा प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या होता है। inventory control करने का हमारा मेन ऑब्जेक्टिव जो होता है ना, वो ये होता है कि हम आउट ऑफ स्टॉक और ओवर स्टॉक के दरमियान बैलेंस करते हैं, कि हम एक बैलेंस ट्राई करने की कोशिश करते हैं, हम एक ट्रेड ऑफ करते हैं कि हम आउट ऑफ स्टॉक भी ना हों और ओवर स्टॉक भी ना हों। ये दोनों कंडीशंस जो हैं वो फेवरेबल नहीं होती, दोनों कंडीशंस के केस में हमें लॉस होता है, वो फाइनेंशियल लॉस भी होता है और नॉन फाइनेंशियल लॉस भी होता है। तो इसीलिए आउट ऑफ स्टॉक होना भी बेहतर नहीं है और ओवर स्टॉक होना भी बेहतर नहीं है। अब हम देखते हैं कि आउट ऑफ स्टॉक होने से हमें कौन से लॉस होते हैं और ओवर स्टॉक के केस में हमें कौन से लॉस का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले देखते हैं ना कि आउट ऑफ स्टॉक के केस में क्या होता है। आउट ऑफ स्टॉक का मतलब यह है कि आपके पास स्टॉक ख़त्म हो गया है, आपके पास इन्वेंट्री ख़त्म हो गई है। वो इन्वेंट्री किसी तरह की भी हो सकती है, वो फिनिश्ड गुड्स हो सकती हैं, वो रॉ मटेरियल हो सकता है, वो स्पेयर्स हो सकते हैं। तो जब आप आउट ऑफ स्टॉक होते हैं ना, तो उसमें आपको दो तरह के लॉस होते हैं, एक होता है फाइनेंशियल लॉस, दूसरा होता है non financial loss. Financial loss का मतलब ये है कि अगर आपके पास रॉ मटेरियल ख़त्म हो गया या स्पेयर्स ख़त्म हो गए, या आपके पास जो फिनिश्ड गुड्स हैं जो आप कस्टमर को या आपके अपने क्लाइंट्स को सप्लाई करते हैं उनकी शॉर्टेज होगी, आप आउट ऑफ स्टॉक हो गए, तो इस केस में फाइनेंशियल लॉस किस तरह के होंगे कि अगर आपका रॉ मटेरियल ख़त्म हो गया है, आप उसके रॉ मटेरियल बिल्कुल नहीं है, आउट ऑफ स्टॉक है, तो आपको अपनी प्रोडक्शन स्टॉप करना पड़ेगी। तो जितनी देर प्रोडक्शन स्टॉप रहेगी, जितने घंटे या जितने दिन प्रोडक्शन स्टॉप होगी, तो आपको फाइनेंशियल लॉस होता रहेगा। बिकॉज आपकी प्रोडक्शन नहीं होगी तो आप सेल्स कैसे करेंगे, जब सेल नहीं करेंगे तो आपको डिस्ट्रीब्यूटर या जो आपके क्लाइंट्स हैं उनसे पैसा कैसे आएगा, तो डेफिनेटली इससे आपको फाइनेंशियल लॉस हो रहा होता है। दूसरा इस केस में क्या होता है कि अगर जो है आपकी प्रोडक्शन स्टॉप है तो आपकी जो मैन पावर है, जो आपके ह्यूमन रिसोर्सेज है, वो भी यूज़ नहीं हो रहे, वो भी फारिग हैं और प्रोडक्शन नहीं हो रही, तो आपकी फिक्स्ड कॉस्ट जो है वो बढ़ती रहेगी, क्योंकि आपको अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी तो पे करना है, और अगर आप उनको सैलरी देते रहें और प्रोडक्शन ना हो तो इससे फिक्स्ड कॉस्ट इंक्रीज़ हो जाती है। तो ये आपके फाइनेंशियल लॉसेज हैं कि आपकी प्रोडक्शन स्टॉप होगी, आपकी सेल्स कम होगी, आपकी डिस्ट्रीब्यूशन ख़त्म होगी, और जब आपकी प्रोडक्ट्स बन ही नहीं रही या सेल नहीं हो रही या डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रही, तो इससे डेफिनेटली आपको रेवेन्यू नहीं मिलेगा, आपको पैसा नहीं आएगा, जिससे फाइनेंशियल लॉस होगा।
दूसरा होता है non financial loss. Non financial loss कैसे होता है कि आपको कस्टमर की तरफ से ऑर्डर आया लेकिन आप उस ऑर्डर को मीट नहीं कर पा रहे क्योंकि आपके पास रॉ मटेरियल ही नहीं है, आप आउट ऑफ स्टॉक है, आपकी प्रोडक्शन बंद है। तो इससे क्या होगा कि या तो अगर आप उसकी रिक्वायरमेंट को या डिमांड को फुलफिल करने के लिए इमरजेंसी के केस में रॉ मटेरियल ख़रीदेंगे तो भी आपकी जो डिलीवरी है वो लेट हो सकती है, डिले हो सकता है, जिससे आपकी रेपुटेशन लॉस होती है, आपकी गुडविल मार्केट के अंदर ख़त्म होती है। या अगर आप अपने कस्टमर की डिमांड को पूरा ही नहीं कर पाए, आप उनको उनका जो ऑर्डर था वो फुलफिल नहीं कर पाए, आप अपनी प्रोडक्शन को कंटिन्यू नहीं कर पाए, तो इससे क्या होगा कि कस्टमर जो है वो ये समझेगा कि आपके पास स्टॉक इतना नहीं होता कि आप इमरजेंसी के केस में ये बड़े ऑर्डर्स को डील कर सकें, तो वो अल्टीमेटली किसी दूसरे कस्टमर, किसी दूसरे सप्लायर या वेंडर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो इससे लॉस ऑफ कस्टमर भी होगा, फिर कस्टमर की एक्सपेक्टेशंस और डिमांड्स भी आपने नहीं पूरी की, जिससे मार्केट के अंदर आपकी गुडविल ख़त्म होगी। तो फाइनेंशियल लॉस तो हुआ, प्लस नॉन फाइनेंशियल लॉस भी हो गया कि आपकी रेपुटेशन ख़त्म होगी, कि आप हमेशा आउट ऑफ स्टॉक होते हैं, कस्टमर का ट्रस्ट आपके ऊपर नहीं रहता। अच्छा, जो दूसरा सिनेरियो है ना वो है ओवर स्टॉक का। ओवर स्टॉक का मतलब ये है कि आपके पास इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा पड़ी है। अब अगर आपके पास इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा पड़ी है तो इसका यही मतलब है कि उसकी सेल कम है, इसीलिए आपके पास ओवर स्टॉक है, आपके पास इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा पड़ी है। या आपने ऐसी आइटम्स या ऐसा मटेरियल या ऐसी इन्वेंट्री रख ली हुई है जिसकी सेल ही नहीं है, जिसकी डिमांड ही नहीं है, कोई डेड आइटम आपने रख ली, तो आप ओवर स्टॉक है। तो ओवर स्टॉक का मतलब यही होगा कि कोई कैश फ्लो नहीं हो पाएगा क्योंकि सेल ही नहीं है, आपको कैरिंग कॉस्ट पड़ेगी, होल्डिंग कॉस्ट पड़ेगी, प्लस आपके पास स्पेस भी नहीं होगी कि आप और आइटम्स को रख सकें, स्पेस का इशू आ जाएगा। तो इसीलिए जो है ना ओवर स्टॉक जो है वो ये भी फेवरेबल नहीं है, आपको फाइनेंशियल लॉसेज होते हैं। इसके अलावा पड़ी पड़ी आपकी प्रोडक्ट एक्सपायर भी हो सकती हैं कि अगर आ, ऐसी प्रोडक्ट्स आपने रखी हैं जो कि सेल नहीं हो पा रही, जिनकी डिमांड बहुत कम है और वो एक लंबे अरसे तक स्टोर रहती है, तो हो सकता है उनकी एक्सपायरी पीरियड ही गुजर जाए, वो प्रोडक्ट एक्सपायर हो जाए, तो वो आपको डिस्पोज करना पड़ेंगी, वो आपको ज़ाया करना पड़ेंगी। फिर ऐसी भी प्रोडक्ट्स हो सकती है या, या मटेरियल हो सकते हैं जो कि ऑब्सोलीट हो जाएं, मतलब उनकी डिमांड ही ना रहे, मार्केट में उनकी ज़रूरत ही ना रहे। आपने ऐसी आइटम को स्टॉक किया हुआ है और इतना ज़्यादा किया हुआ है कि वो ऑब्सोलीट हो गई हैं, मार्केट में आने से पहले ही वो ऑब्सोलीट हो चुकी हैं, उनकी ज़रूरत ही नहीं रही, तो ये आपका डेड स्टॉक होता है। तो ओवर स्टॉक भी आपके लिए लॉस का बायस बनता है और आउट ऑफ स्टॉक होना भी आपके लिए लॉस का बायस बनता है। तो इसलिए inventory control के अंदर आप इन दोनों चीज़ों के दरमियान बैलेंस स्ट्राइक करते हैं और बैलेंस स्ट्राइक करते हुए ही आप इन्वेंट्री को कैटेगराइज करते हैं डिफरेंट उसको कैटेगरीज में ग्रुप करते हैं या उनकी क्लासिफिकेशन करते हैं। इन्वेंट्रीज की क्लासिफिकेशन या उनकी ग्रुपिंग या उनकी कैटेगराइजेशन करने का मकसद क्या होता है? बिकॉज उससे आपको बेटर कंट्रोल हासिल होता है अपनी इन्वेंट्री के ऊपर। आप जो इसेंशियल आइटम्स हैं या इंपॉर्टेंट आइटम्स हैं उनको आप बेहतर अटेंशन दे सकते हैं, उनकी बेहतर हैंडलिंग कर सकते हैं, उनको प्रायोरिटाइज कर सकते हैं, उनके ऊपर टाइट कंट्रोल रख सकते हैं, उनकी बेहतर रिकॉर्ड कीपिंग कर सकते हैं, उनके लिए बेहतर जो है ना रिसोर्सेज को एलोकेट कर सकते हैं, स्पेस को बेहतर यूटिलाइज कर सकते हैं और इन्वेंट्री को बेहतर तरीके से मैनेजमेंट आप कर सकते हैं। तो इसीलिए inventory control की टेक्निक्स के अंदर आप क्या करते हैं कि जो आपके पास इन्वेंट्री है, जो आपके पास मटेरियल पड़ा है, उसको आप डिफरेंट कैटेगरीज या डिफरेंट क्लासेस के अंदर क्लासीफाई कर देते हैं या कैटेगराइज कर देते हैं। और फिर उस कैटेगराइजेशन के अंदर आप देखते हैं कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है या जो क्रिटिकल आइटम्स हैं या जिनकी कॉस्ट ज़्यादा है या जिनकी वैल्यू ज़्यादा है, उनको आप ज़्यादा अटेंशन देते हैं। जिनकी कॉस्ट, जिनकी वैल्यू, जिनकी इंपॉर्टेंस या जिनकी यूजेज कम होता है, आप उनको लेस अटेंशन देते हैं। तो क्लासिफिकेशन का ये कर, करने का मतलब ये हुआ कि जो आपके लिए टॉप मोस्ट आइटम्स हैं, जो क्रिटिकल आइटम्स हैं, आपकी प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी है, जिनकी सेल्स बहुत होती है, जिन जिनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है या जिनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, आप उनकी हैंडलिंग के बेहतर एसओपीज़ बना सकते हैं, उनके ऊपर टाइटर कंट्रोल रख सकते हैं। तो इसीलिए inventory control की टेक्निक्स यूज़ होती हैं। तो चार इंपॉर्टेंट inventory control की टेक्निक्स हैं जिनको हम आज वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है ABC Analysis, फिर है FSN, fast moving, slow moving and non moving, फिर है HML, high, medium and low cost, फिर है VED, vital, essential और डिजायरेबल। इन टेक्निक्स को हम वन बाय वन डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ABC Analysis। ABC Analysis के अंदर आप इन्वेंट्री को या मटेरियल को कैटेगराइज करते हैं या क्लासीफाई करते हैं based on the inventory's value. Inventory की वैल्यू की बेस पे, उसके सेल्स वॉल्यूम की बेस पे, उसकी डिमांड या उसकी प्रॉफिटेबिलिटी की बेस पे आप इन्वेंट्री को क्लासीफाई कर देते हैं तीन कैटेगरीज के अंदर, ठीक है, या तीन क्लासेस के अंदर आप इन्वेंट्री को ग्रुप कर देते हैं। एक को कहते हैं क्लास ए, दूसरे को कहते हैं क्लास बी और तीसरी जो टाइप होती है उसको कहते हैं क्लास सी। ABC Analysis के अंदर जब आप इन्वेंट्री की क्लासिफिकेशन करते हैं ना, तो ये based on the inventory value होता है। जिसकी वैल्यू ज़्यादा होगी वो क्लास ए में आएगा, जिसकी वैल्यू कम होगी वो क्लास बी में आएगा और जिसकी वैल्यू सबसे कम है वो क्लास सी के अंदर आएगा। ABC Analysis के अंदर जब आप इन्वेंट्री की या मटेरियल की क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसके लिए आप परेटो प्रिंसिपल को यूज़ करते हैं या 80-20 रूल को यूज़ करते हैं।
80-20 रूल क्या कहता है कि आपके पास ऐसी इन्वेंट्री या ऐसी आइटम्स हैं जिनकी वर्थ है 80%। 80% वर्थ की जो आइटम्स है ना वो जस्ट 20% है, मतलब उनकी क्वांटिटी 20% है लेकिन उनकी वैल्यू 80% है। मतलब क्या हुआ कि जो 80% वर्थ की या वैल्यू की आइटम्स होती है ना उनकी क्वांटिटी बहुत कम होती है, वो जस्ट 20% होती है। 80-20 रूल क्या कहता है कि आपके पास 20% ऐसी आइटम्स हैं जिनकी ओवरऑल वर्थ 80% बनती है। तो इसकी बेस पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आइटम्स होती है ना उनको हम क्लास ए में रखते हैं, जो मॉडरेटली इंपॉर्टेंट होते हैं उनको हम क्लास बी में रखते हैं और जो लीस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं उनको हम क्लास सी में रखते हैं। परेटो प्रिंसिपल ये कहता है कि there are significant few and insignificant many in large group, कि एक लार्ज ग्रुप या एक बड़ी पॉपुलेशन के अंदर चंद एक ऐसी आइटम्स होती हैं जिनकी वर्थ या जिनकी वैल्यू ज़्यादा होती है, जबकि बहुत सारी आइटम्स या बहुत सारी इन्वेंट्री या बहुत सारा मटेरियल ऐसा होता है जिनकी वर्थ या वैल्यू कम होती है। तो इसी प्रिंसिपल को यूज़ करते हुए ABC Analysis के अंदर आइटम्स को या इन्वेंट्री को या या मटेरियल को कैटेगराइज करते हैं, क्लासीफाई करते हैं तीन क्लासेस के अंदर। अब हम इन क्लासेस को डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है क्लास ए। क्लास ए के अंदर कौन सी आइटम्स आती हैं? ये वो आइटम्स होती हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जिनकी वैल्यू, फाइनेंशियल वैल्यू 70% होती है, लेकिन इनकी क्वांटिटी बहुत कम होती है, ये जस्ट 10% आइटम्स होती हैं। ओवरऑल ओवरऑल आपके वेयर हाउस के अंदर या आपके स्टोर के अंदर जो आइटम्स पड़ी हैं या जो मटेरियल पड़े हैं उनमें 70% जो फाइनेंशियल वैल्यू होती है ना वो क्लास ए की आइटम्स की होती है, लेकिन ये क्वांटिटी में बहुत कम होती है, ये जस्ट 10% होती है, लेकिन इनकी वैल्यू ज़्यादा होती है। चूँकि इनकी वैल्यू ज़्यादा है इसीलिए इनके ऊपर आपको टाइटर कंट्रोल की ज़रूरत है, रिकॉर्ड की एक्यूरेसी की ज़रूरत है कि जब कभी ये आइटम्स कम होने लगे तो आप इनको फौरी ऑर्डर करना है, क्योंकि इनकी फाइनेंशियल वैल्यू ज़्यादा है और अगर फाइनेंशियल वैल्यू ज़्यादा ना तो कंपनी की जो फाइनेंशियल सक्सेस है वो भी इन्हीं आइटम्स के ऊपर या इसी इन्वेंट्री के ऊपर डिपेंड करती है। इसीलिए इसके ऊपर आपका टाइटर कंट्रोल ज़रूरी है, रिकॉर्ड की एक्यूरेसी ज़रूरी है इस क्लास में जो आइटम्स आती हैं उनको हैंडल करने के लिए, क्योंकि इनकी वर्थ ज़्यादा होती है, ये 70% फाइनेंशियल वैल्यू इन्हीं आइटम्स की होती है। तो इसीलिए कंपनी की फाइनेंशियल सक्सेस के अंदर इन आइटम्स का क्रिटिकल रोल होता है। अब आती है class B items. Class B items के अंदर वो इन्वेंट्री आती है जिनकी वैल्यू 20% होती है और इनका जो नंबर होता है, जो इन्वेंट्री आइटम्स होती हैं वो भी 20% होती हैं, मतलब इनकी वर्थ भी 20% होती है और जो नंबर ऑफ आइटम्स हैं या परसेंटेज ऑफ आइटम्स हैं वो भी 20% होती हैं। और इसके लिए आपको मॉडरेट कंट्रोल चाहिए होता है इन जो इस इन्वेंट्री को हैंडल करने के लिए, क्योंकि ये क्लास ए से कम इंपॉर्टेंट है लेकिन क्लास सी से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन यह कि इनकी वैल्यू बहुत कम है, ये जस्ट 20% इनकी फाइनेंशियल वैल्यू होती है।
फिर आती है class C items. Class C items least important items होती हैं, इनकी फाइनेंशियल वैल्यू जस्ट टेन परसेंट होती है। जो क्लास ए है वो seventy percent, twenty percent class B और टेन परसेंट क्लास सी, तो ये ओवरऑल हंड्रेड परसेंट हो गया फाइनेंशियल वैल्यू आपके स्टोर के अंदर जो आइटम्स पड़ी हुई हैं। और उसमें जो क्लास ए है उनकी जो तादाद होती है वो जस्ट टेन परसेंट होती है, क्लास बी की तादाद जो है वो ट्वेंटी परसेंट होती है, और जो क्लास सी होती है ना इनकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, ये सेवेंटी परसेंट होते हैं, लेकिन इनकी जो वैल्यू है ना वो जस्ट टेन परसेंट होती है। तो ABC Analysis के अंदर हम इन्वेंट्री की जो कैटेगराइजेशन है ना वो बेस्ड ऑन द वैल्यू करते हैं। जो हाई वैल्यूड होंगी वो क्लास ए में आएंगी, जिनकी वैल्यू मॉडरेट होगी वो क्लास बी में आएंगी, और जिनकी वैल्यू सबसे कम होगी वो क्लास सी के अंदर आएंगी। जो नेक्स्ट टेक्निक है ना inventory control की वो है FSN। इसके अंदर आप इन्वेंट्री को कैसे कैटेगराइज करते हैं या कैसे ग्रुप करते हैं, ये होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ यूजेज और टर्नओवर, कि ऐसी इन्वेंट्री या ऐसे मटेरियल जिनका यूजेज बहुत ज़्यादा है उसकी बेस पे, या यूजेज बहुत कम है या यूजेज बिल्कुल नहीं है, उनका टर्नओवर कितना है। जितना ज़्यादा टर्नओवर होगा उसका मतलब है कि उनकी फ्रीक्वेंसी ऑफ यूजेज ज़्यादा है, जितना टर्नओवर कम है उसका मतलब उनकी फ्रीक्वेंसी ऑफ यूजेज उतना कम है। लेकिन अगर टर्नओवर बिल्कुल नहीं है तो इसका मतलब वो डेड आइटम्स है, वो मूव बिल्कुल नहीं कर रही। तो FSN के अंदर क्या हुआ है, एफ का मतलब है फास्ट मूविंग, एस का मतलब है स्लो मूविंग और एन का मतलब है नॉन मूविंग। अच्छा, फास्ट मूविंग के अंदर वो आइटम्स आती हैं, वो इन्वेंट्री आती है या वो मटेरियल आते हैं जिनकी कंजप्शन बहुत ज़्यादा है, जिनकी यूजेज बहुत ज़्यादा है या जिनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, वो आइटम्स आती हैं फिर यूज़ हो जाती हैं, फिर और आती हैं, फिर यूज़ हो जाती हैं। तो मतलब ये फास्ट मूविंग है, ये आती हैं, यूज़ हो जाती हैं, फिर और आती हैं, फिर यूज़ हो जाती हैं, और इसी तरह ये एक सिलसिला चलता रहता है। तो फास्ट मूविंग के अंदर वो आइटम्स आती हैं। चूँकि इनकी यूजेज बहुत ज़्यादा होती है इसलिए इनके ऊपर आपको कंटिन्यूस कंट्रोल की ज़रूरत होती है और रेगुलर मॉनिटरिंग की ज़रूरत होती है कि ये स्टॉक इन आइटम्स को या ये मटेरियल या ये जो इन्वेंट्री है इसमें आप आउट ऑफ स्टॉक ना हो। अगर आप आउट ऑफ स्टॉक हो गए तो इससे आपकी प्रोडक्शन के ऊपर इफेक्ट आएगा, क्योंकि इनकी ये वो मटेरियल है, ये वो इन्वेंट्री है जिसका यूजेज बहुत ज़्यादा है, जिसका टर्नओवर ज़्यादा है। फिर आगे स्लो मूविंग। स्लो मूविंग के अंदर जैसे कि इसके नाम से ऑब्वियस है ना, इसके अंदर वो आइटम्स या वो मटेरियल आता है जिनका टर्नओवर बहुत कम है, जिनकी फ्रीक्वेंसी ऑफ यूजेज कम है, तो इसके ऊपर आपको पीरियोडिक मॉनिटरिंग चाहिए। जबकि जो फास्ट मूविंग है ना इसके ऊपर आपको कंटिन्यूस कंट्रोल और रेगुलर मॉनिटरिंग चाहिए, इसको ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत है। जो स्लो मूविंग है ना इनको लेस अटेंशन की ज़रूरत होती है। और जो नॉन मूविंग है ना ये तो बिल्कुल डेड स्टॉक है, ये टोटल लॉस है आपका, इसको डिस्पोज करने की ज़रूरत है ताकि आपके पास स्पेस बन सके कि आप उसमें फास्ट मूविंग आइटम्स को रख सकें।
ठीक है, तो फास्ट मूविंग वो आइटम्स होगी जिनको ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत है, स्लो मूविंग को उससे कम, और नॉन मूविंग को बिल्कुल अटेंशन की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये आपका डेड स्टॉक है, इनको आप वेस्ट कर दें ताकि जो स्पेस बच जाए उसमें फास्ट मूविंग आइटम्स को आप स्टॉक कर सकें। अच्छा, जो नेक्स्ट टेक्निक है inventory control की वो है H M L। H M L का मतलब होता है हाई कॉस्ट, मीडियम कॉस्ट और लो कॉस्ट। इसके अंदर आप इन्वेंट्री को कैसे कैटेगराइज करते हैं? इसके अंदर आप इन्वेंट्री को कैटेगराइज करते हैं कॉस्ट पर यूनिट के हिसाब से। कॉस्ट पर यूनिट का मतलब है कि एक यूनिट की कॉस्ट कितनी है, जिसकी जितनी ज़्यादा कॉस्ट होगी वो हाई कॉस्ट में आएगा। अगर मीडियम लेवल की कॉस्ट है या मॉडरेट लेवल की कॉस्ट है तो वो मीडियम कॉस्ट की कैटेगरी में आएगा, और अगर सबसे कम कॉस्ट है तो वो लो कॉस्ट की कैटेगरी में आएगा। मतलब इसके अंदर आप क्या, आ, किस बेस पे इन्वेंट्री को कैटेगराइज करते हैं? आप कॉस्ट की बेस पे करते हैं, पर यूनिट कॉस्ट, कि ऐसी आइटम्स जिनकी पर यूनिट कॉस्ट ज़्यादा है वो हाई कॉस्ट में आएंगी, और जो हाई कॉस्ट में आइटम्स होंगी ना उनके ऊपर आपको कंटिन्यूस कंट्रोल की ज़रूरत है और रेगुलर मॉनिटरिंग की ज़रूरत है, ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे आपकी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हुई हुई है, क्योंकि ये वो आइटम्स हैं जिनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब उनकी वर्थ बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए इनके ऊपर आपका टाइटर कंट्रोल चाहिए, कंटिन्यूस कंट्रोल चाहिए और रेगुलर मॉनिटरिंग चाहिए कि ये वो आइटम्स हैं जिनके केस में आप आउट ऑफ स्टॉक ना हो, क्योंकि इनकी जो है वो कॉस्ट इनके साथ बहुत, बहुत ज़्यादा हाई कॉस्ट एसोसिएटेड है और ये इंपॉर्टेंट आइटम्स हैं। फिर आगे मीडियम कॉस्ट। मीडियम कॉस्ट के अंदर वो आइटम्स आती हैं जिनकी कॉस्ट हाई से कम है लेकिन लो से ज़्यादा है। इनके ऊपर आपको पीरियोडिक मॉनिटरिंग की ज़रूरत है। जो हाई कॉस्ट में आती है ना उनको रेगुलर मॉनिटर करना पड़ता है, आपको कंटिन्यूस कंट्रोल करना पड़ता है, जबकि जो मीडियम कॉस्ट के अंदर आते हैं ना यहाँ पे आपको पीरियोडिकली मॉनिटरिंग की ज़रूरत है। लो कॉस्ट आइटम जो होती है ना इनको बहुत कम अटेंशन की ज़रूरत होती है। सबसे ज़्यादा अटेंशन हाई कॉस्ट को, उससे कम अटेंशन मीडियम कॉस्ट को, और सबसे कम अटेंशन जो है ना वो लो कॉस्ट आइटम को जो है ना देने की ज़रूरत होती है। अच्छा, अब हम बात करते हैं जो फोर्थ इंपॉर्टेंट कैटेगरी है ना वो है VED। V का मतलब है वाइटल, E का मतलब है एसेंशियल और D का मतलब है डिजायरेबल। इसके अंदर आप इन्वेंट्री को कैसे ग्रुप करते हैं या कैसे क्लासीफाई करते हैं based on the criticality of requirement for production, कि आपके पास जो इन्वेंट्री है ना, जो आपके पास मटेरियल्स हैं, उनकी कितनी कितनी क्रिटिकलिटी है प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर प्रोडक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसके लिए आपकी अटेंशन ज़्यादा चाहिए, और अगर जो है वो उनकी लीस्ट इंपॉर्टेंट है प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो उसको कम अटेंशन की ज़रूरत होती है। तो इसमें भी आप तीन कैटेगरीज बनाते हैं, एक होता है वाइटल, दूसरा होता है एसेंशियल और तीसरा होता है डिज़ायरेबल।
वाइटल के अंदर वो आइटम्स आती हैं, वो इन्वेंट्री आती है जिनके बगैर आपका गुजारा ही मुमकिन नहीं है, जिनके बगैर आप प्रोडक्शन कर ही नहीं सकते, उनको कहते हैं वाइटल। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आइटम्स इसके अंदर आती हैं। इनके ऊपर आपको कंटिन्यूस और फ्रीक्वेंट कंट्रोल की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर आपके पास वाइटल आइटम्स जो हैं या जो वाइटल इन्वेंट्री है वो उसमें आप आउट ऑफ स्टॉक हो गए तो आपकी प्रोडक्शन स्टॉप हो जाएगी, और अगर आपकी प्रोडक्शन स्टॉप होगी तो आपको फाइनेंशियल लॉस होगा या नॉन फाइनेंशियल लॉस भी हो सकता है। तो इसलिए इनके ऊपर आपको कंटिन्यूस और फ्रीक्वेंट कंट्रोल की ज़रूरत होती है, रेगुलर मॉनिटरिंग की ज़रूरत पड़ती है। सबसे ज़्यादा अटेंशन जो है ना वो वाइटल कैटेगरी की आइटम्स को देना पड़ता है। उसके बाद वाइटल के बाद आता है फिर एसेंशियल। एसेंशियल के अंदर आइटम्स जो आती है ना वो भी इंपॉर्टेंट होती हैं, लेकिन वो क्रिटिकल नहीं है। जो वाइटल के अंदर आती है ना वो क्रिटिकल नेचर की होती है कि वो बहुत ज़्यादा अहम है आपकी प्रोडक्शन के लिए, उसके बगैर काम चल ही नहीं सकता। जो वाइटल से जो कम इंपॉर्टेंट है ना वो एसेंशियल में आती है। इनको, इनके लिए आपको पीरियोडिकली मॉनिटरिंग की ज़रूरत है। अच्छा, जो थर्ड कैटेगरी है ना वो है डिज़ायरेबल। डिज़ायरेबल के अंदर वो गुड्स आती हैं या वो मटेरियल आती हैं कि अगर वो आपके पास अवेलेबल हों तो अच्छा है, और अगर अवेलेबल ना हो तो भी आपकी प्रोडक्शन के ऊपर कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं आता। तो इसलिए जो डिज़ायरेबल आइटम्स होती है ना इनको लेस अटेंशन की ज़रूरत होती है, जबकि जो वाइटल आइटम्स है ना, जो, जो वाइटल इन्वेंट्री है उसको ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत है ताकि आप इसके केस में आउट ऑफ स्टॉक ना हो। ठीक है, तो ये थी inventory control की techniques. I hope you understand my point. Thank you very much.